कांग्रेस खेमे से इस वक्त की बेहद बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अब अपना इस्तीफा सौंपने जा रहे हैं। जी हां, जहां एक तरफ राजस्थान में कांग्रेस ने हार का सामना किया है, कांग्रेस जहां एक तरफ दावा कर रही थी कि रिवाज को वह तोड़ती हुई नजर आएगी, सत्ता में रिपीट होती हुई नजर आएगी, लेकिन ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दिया है। आज सुबह 8 बजे से रुझान आना शुरू हो गए। जी हां, राजस्थान के साथ साथ मध्य प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव के नतीजे जल्द ही घोषित होने जा रहे हैं। सुबह 8 बजे से मतगणना की शुरुआत हुई है और देखा गया है कि रुझानों में बीजेपी आगे नजर आई है, न सिर्फ राजस्थान बल्कि छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भी। ऐसे में देखा जाए तो अब मुख्यमंत्री पद से अशोक गहलोत इस्तीफा देने जा रहे हैं। आपको बता दें कि आज रविवार की शाम 5:30 पर वह राज्यपाल Kalraj Mishra से मुलाकात करेंगे और अपना इस्तीफा उन्हें सौंपेंगे। सूत्रों के मुताबिक दावा किया गया है कि अशोक गहलोत अब 5:30 बजे राज्यपाल के पास पहुंच जाएंगे, मुलाकात करेंगे और ऐसे में देखा जाए तो वह अपना इस्तीफा राज्यपाल को सौंप देंगे। जानकारी दे दें कि 200 में से 199 विधानसभा सीटों पर इस बार वोटिंग हुई है और ऐसे में देखा गया है कि भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ती हुई नजर आई है। राजस्थान में 108 सीटों पर पहुंच चुकी है बीजेपी, तो कांग्रेस 71 पर है और ऐसे में बीजेपी यहां पर प्रचंड बहुमत के साथ जीत हासिल करती हुई देखी जा रही है। अब यहां पर देखा जाए तो अशोक गहलोत अपना इस्तीफा सौंपने जा रहे हैं। आपको बता दें कि तीसरी बार मुख्यमंत्री का पद इन्होंने संभाला है और चौथी बार मुख्यमंत्री का दावा करते हुए वह नजर आए और ऐसे में मतभेद यहां पर देखने को मिले हैं कांग्रेस नेता सचिन पायलट के साथ। अब देखना होगा आने वाले समय में अगले 5 सालों बाद जब कांग्रेस विधानसभा चुनाव लड़ेगी तो आखिरकार जीत अगले 5 सालों बाद किसकी होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं गहलोत जो उम्र के बढ़ते हुए पड़ाव पर हैं तो वह तो शायद ही सीएम फेस के लिए आगे किए जाएं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।